हेलो एवरीवन, राधे राधे। ये वीडियो उनके लिए है जो क्रोशिया चलाना सीखना चाहते हैं। इस वीडियो में मैं शुरू से बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पे चेन बनाना बताया है, slip stitch, single crochet, half double crochet, double crochet और ट्रिपल क्रोशेट बनाना बताया है। यहाँ पर हम चेन कैसे बनाते हैं वो देखेंगे। ये बहुत आसान तरीका है चेन बनाने का। आप क्रोशिया को बीच में रख के धागे की गांठ बांधेंगे। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, हम दूसरे हाथ में धागे को लपेटेंगे। हमारी क्रोशेट हिल रही है, हम उतना ढीला रखेंगे, ज़्यादा ढीला भी नहीं रखना है। अब हम क्रोशेट में धागा लेंगे और धागे को उस होल में से निकालना है। ये हमारी एक चेन बनी है। ऐसे ही हमें चेन बनाते हुए जाना है। धागा लेना है और बीच में चेन में से निकाल लेना है। ये हमारी दूसरी चेन है। ऐसे ही हम बनाते जाएंगे, धागा लेंगे और चेन के अंदर से निकालते हुए जाएंगे। ऐसे ही हम चेन बनाते हुए जाएंगे। चेन बनाने के लिए हमें अंदर से ही क्रोशेट डालना है और धागा लेना है। अगर आपको चेन बनाना आ गई तो आप बहुत कुछ बना सकते हैं। धीरे धीरे आप स्पीड बढ़ाते हुए भी जाएंगे। मैंने स्पीड बढ़ाते हुए भी दिखाया है। ऐसे ही हम चेन बनाएंगे। यहाँ पर मैं चेन में स्लिप स्टिच बनाना बताऊंगी। यहाँ पे मैंने कलर दूसरा लिया है जिससे आपको स्लिप स्टिच अच्छे से दिखेगी। स्लिप स्टिच चेन जैसी ही होती है, हमें चेन जैसा ही बनाना है। हम क्रोशिया को चेन के अंदर डालेंगे। अंदर डालने के बाद हमें क्रोशिया में एक धागा लेना है, उसे चेन से निकालना है और जो एक चेन है उसके अंदर से भी निकालना है। फिर से चेन के अंदर से डालेंगे, धागा लेंगे चेन के अंदर से और एक चेन से भी हम बाहर निकालेंगे। इसको स्लिप स्टिच कहते हैं।
हम ऐसे ही बनाते हुए जाएंगे, इसे स्लिप स्टिच कहते हैं। या हम सिंगल क्रोशेट बनाएंगे। सिंगल क्रोशेट बनाने के लिए हमें एक चेन को छोड़ना है, एक चेन को स्किप करेंगे और दूसरी चेन में हम सिंगल क्रोशेट बनाएंगे। तो क्रोशिया को दूसरी चेन के अंदर डालेंगे। यहाँ पे हम एक बल लेंगे, धागे को लेंगे। हमारे पास दो धागा है, बल लेके हम दोनों धागे को एक साथ निकालेंगे। इसे सिंगल क्रोशेट बोलते हैं। फिर से हम क्रोशिया को डालेंगे, बल लेंगे, दो धागे हैं, दो धागे का एक बनाएंगे। क्रोशिया को चेन के अंदर डालेंगे। चेन के अंदर डालने के बाद धागा लेंगे। हमारे पास दो धागे हैं क्रोशिया में। फिर से एक बल लेंगे, धागा लेंगे, दोनों को एक साथ निकालेंगे। ऐसे ही बनाते हुए जाना है, इसे सिंगल क्रोशेट बोलते हैं। यहाँ पर हम हाफ डबल क्रोशेट बनाएंगे। हाफ डबल क्रोशेट बनाने के लिए हम सबसे पहले क्रोशिया में धागे को चढ़ा लेंगे। चढ़ाने के बाद हमें दो चेन को स्किप करना है और तीसरी चेन में हाफ डबल क्रोशेट बनाना है। हम क्रोशेट को चेन के अंदर डालेंगे और यहाँ पे हम एक धागा लेंगे, चेन के अंदर से निकालेंगे। हमारे पास अब क्रोशिया में तीन धागे बचे हैं। यहाँ पर हम फिर से एक धागा चढ़ा लेंगे। धागा चढ़ाने के बाद तीनों चेन में से एक साथ निकाल लेंगे। इसको हाफ डबल क्रोशेट बोलते हैं। फिर से हम क्रोशिया में धागा लेंगे, चेन के अंदर डालेंगे। चेन के अंदर डालने के बाद हम धागा लेंगे, चेन के अंदर से निकालेंगे। हमारे पास तीन धागे बचे हैं। फिर से हम बल लेंगे, बल लेने के बाद तीनों में से निकाल लेंगे।
फिर से धागा चढ़ा लेंगे। चढ़ाने के बाद हम चेन के अंदर डालेंगे। डालने के बाद हमें फिर से एक धागा लेना है। इस चेन से निकालेंगे। फर्स्ट चेन से हमारे पास तीन धागे बचे हैं। बल लेंगे। बल लेने के बाद तीनों चेनों में से एक साथ निकाल लेंगे। इसे हाफ डबल क्रोशेट बोलते हैं। अगर आपको ये chain half double crochet double crochet बनाते आ गई तो आप कान्हा जी की कोई सी भी ड्रेस इजीली बना सकते हैं। ऐसे ही आप बनाते बनाते स्पीड बढ़ाते हुए जाएंगे। यहाँ पर हम डबल क्रोशेट बनाएंगे। यहाँ पर हम डबल क्रोशेट लेंगे। डबल क्रोशेट लेने के लिए हम क्रोशेट में एक धागा लेंगे। धागा लेने के बाद तीन चेन स्किप करेंगे और फोर्थ चेन में डबल क्रोशेट बनाएंगे। फोर्थ चेन में क्रोशेट डालेंगे, वहाँ से एक धागा निकालेंगे। हमारे पास क्रोशेट में तीन धागे हैं। हम एक बल लेंगे। बल निकालने के बाद हम दो धागे निकालेंगे क्रोशेट से। हमारे पास वापस दो बचे हैं। हम वापस एक बल लेंगे, ये दोनों धागे को एक साथ निकालेंगे। इसे डबल क्रोशेट बोलते हैं। हम फिर से धागा चढ़ाएंगे। धागा चढ़ाने के बाद चेन के अंदर डालेंगे, धागा लेंगे, चेन से निकालेंगे बाहर। हमारे पास तीन चेन है। बल लेंगे, दो धागे को निकालेंगे, दो बचेंगे। फिर से हम एक बल लेंगे, ये दोनों धागों को एक साथ निकालेंगे। हम फिर से धागा चढ़ाएंगे, चेन के अंदर डालेंगे, धागा लेंगे, चेन से निकालेंगे। हमारे पास तीन धागे हैं, तीन का दो करेंगे, दो का एक करेंगे। इसको डबल क्रोशेट बोलते हैं।
यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोशेट बनाएंगे। ट्रिपल क्रोशेट बनाने के लिए हमें क्रोशेट में दो बार धागे को चढ़ाना है, एक बार, दो बार। हमारे पास तीन धागे आए हैं क्रोशेट में, इसे ट्रिपल क्रोशेट बोलते हैं। यहाँ पे हम चार चेन को स्किप करेंगे और जो पांचवी नंबर की चेन है वहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशेट बनाएंगे। तो चेन के अंदर डालेंगे, चेन के अंदर डालने के बाद हम धागा लेंगे, चेन से बाहर निकालेंगे। चेन के अंदर हमारे पास चार धागे आते हैं, इसमें से हम वापस से एक धागा लेंगे, दो को निकालेंगे। हमारे पास तीन धागे बचे हैं, फिर से हम धागा लेंगे, दो को निकालेंगे। हमारे पास दो धागे बचे हैं, फिर से हम धागा लेंगे और दो का एक करेंगे। इसे ट्रिपल क्रोशेट बोलते हैं। फिर से दो बार चढ़ाएंगे, एक बार, दो बार। क्रोशेट को चेन के अंदर डालेंगे, चेन के अंदर से धागा लेंगे, चेन से बाहर निकालेंगे। हमारे पास टोटल चार चेन है, धागा लेंगे, दो चेन से निकालेंगे, बचेगी तीन चेन। फिर से धागा लेंगे, दो चेन से निकालेंगे, दो चेन बचेगी, धागा लेके दो चेन में से निकालेंगे, एक चेन बचेगी। ऐसे ही आप बनाते जाएंगे, इसे ट्रिपल क्रोशेट बोलते हैं।
क्रोशिया में ये बेसिक चीज़ें हैं, अगर आप ये बनाना सीख गए तो आप कोई सी भी ड्रेसेस बना सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।